जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 11.1 का क्वेश्चन नंबर फोर। इस क्वेश्चन में हमें बोला गया है आठ सेंटीमीटर आधार और चार सेंटीमीटर वैध वाला समद्विबाजू, ओके, समद्विबाजू त्रिकोण हमें बनाना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आठ सेंटीमीटर का हम बनाएंगे आधार, ओके। तो ये हमारा आठ सेंटीमीटर पहले हम बनाएंगे आधार, ओके। ये हो गया आठ सेंटीमीटर, ठीक है। इसको हम नाम देंगे बी सी। ये हो गया हमारा आठ सेंटीमीटर। उसके बाद कह रहे हैं कि चार सेंटीमीटर वैध वाला समद्विबाजू त्रिकोण हमें बनाना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चार सेंटीमीटर यानी कि चार सेंटीमीटर वैध वाला, तो वैध यानी कि वैध का मतलब है नब्बे डिग्री का कोण यहाँ पर होना चाहिए। तो बीसी का हम करेंगे लंब समद्विभाजन का मतलब है दो बराबर हिस्सों में बांटना, ओके। बीसी को दो बराबर हिस्सों में पहले हम बांटेंगे। उसके लिए हम क्या करेंगे, सी पर रख के प्रकार को आधे से ज़्यादा हम खोल लेंगे। ये देखो आधे से ज़्यादा खोल लिया। अब यहाँ पर एक चाप, ओके, फिर बी से एक चाप, क्लियर है इतनी बात। बी से हमने एक चाप करी, ठीक है। अब चार सेंटीमीटर वैध बोला है तो पहले हम इसको यहाँ पर चार सेंटीमीटर मेजर कर लेते हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा चार सेंटीमीटर। तो पहले हम ये लाइन डाल लेंगे इस तरह से। ये हमने यहाँ पर लाइन डाल दी है, ठीक है। दो बराबर हिस्सों में बट गया है। अब यहाँ पर इसको हम नाम दे देंगे, कुछ भी नाम दे सकते हैं, लेकिन ये दो हिस्सों में बट चुका है, ठीक है। अब चार सेंटीमीटर क्या होना चाहिए हमारा जो वैध है वो चार सेंटीमीटर। तो पहले इसको मेजर कर लेते हैं, ठीक है। ये मेजर कर लिया चार सेंटीमीटर। अब यहाँ पे प्रकार रख के और यहाँ से हम ये निशान लगा देंगे। इस पॉइंट का नाम है हमारा ए। तो हमारा समद्विबाजू त्रिकोण तैयार हो चुका है, ठीक है। पहले इसको जोड़ देते हैं, ए बी और ये हो गया आपका ए सी, ठीक है। ए बी सी एक समद्विबाजू त्रिकोण है जिसमें चार सेंटीमीटर का वैध है। तो यहाँ हम चार सेंटीमीटर और जो आधार है हमारा वो है आठ सेंटीमीटर, ठीक है। और ये क्योंकि समद्विभाजी त्रिकोण है तो यहाँ पे हम निशान डाल देंगे और इसको हम नाम दे देंगे डी, ओके। ये हमारा समद्विभाजी त्रिकोण तैयार हो चुका है। अब इसमें आगे कह रहे हैं उसके बाद दूसरा ऐसा त्रिकोण बनाओ जिसकी बाजुओं समद्विभाजी त्रिकोण अनुरूप बाजुओं करता डेढ़ गुनी ज़्यादा हो, ठीक है। यानी कि जो ये त्रिभुज है इसके हमें दूसरा त्रिभुज बनाना है जो इससे डेढ़ गुना, जो इसके डेढ़ गुना बाजुओं से ज़्यादा हो और अनुरूप हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम यहाँ बी एक्स डालेंगे। बी एक्स हमें इस तरह डालनी है ताकि सी बी एक्स एक लघु कोण हो। क्या हो? लघु कोण। अब लघु कोण क्या होता है? नब्बे डिग्री का कोण, नब्बे से कम डिग्री, ओके। नब्बे से कम डिग्री का जो कोण होता है उसे हम कहते हैं लघु कोण। तो यहाँ पर हम डालेंगे B X, okay, B X. अब क्वेश्चन में हमें दिया है कि डेढ़ गुनी हो, तो डेढ़ को हम ऐसे लिखेंगे एक सही एक बटा दो, हमें इस तरह दिया हुआ है। ये मिश्रित भिन्न है, पहले हम इसे सिंपल भिन्न बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? दो एकम दो और एक तीन, ठीक है, तीन बटे दो। अब इन दोनों में से बड़ा कौन सा है? तीन। तो हम बी एक्स के करेंगे तीन बराबर हिस्से। तीन बराबर हिस्से करने के लिए क्या करते हैं, हम प्रकार को सेट करते हैं। जो इसकी सेटिंग है, मेजरमेंट है, ये कम ज़्यादा नहीं होनी चाहिए वरना हमारा सम गलत हो जाएगा। अब हम बी पे रखेंगे प्रकार को, ये देखिए, और जो ज़्यादा है मीन्स तीन बड़ा है ना, तो तीन हिस्से करेंगे हम बी एक्स के बराबर, वन टू और ये हो गया आपका थ्री। ये तीन बराबर हिस्से हो गए। अब इनको हम नाम देते हैं बी वन, बी टू और ये हो गया बी थ्री, ठीक है। अब देखते हैं डेनोमिनेटर में क्या है। डेनोमिनेटर में है टू, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, बी टू से सी को जोड़ देंगे। पहले हमें काम करना है डेनोमिनेटर पे, तो बी टू से हम सी को जोड़ देंगे। ये देखिए, बी टू से सी को जोड़ना है, ओके, ये हमने जोड़ दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ये पहले हम प्रकार को सेट करेंगे, ठीक है, और पहले बी थ्री से यहाँ पे एक चाप डालेंगे इस तरह से, ठीक है, ये इस तरह से यहाँ पर रखेंगे बी थ्री पे और एक चाप हम इस तरह से डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद रखेंगे बी टू पर और वहाँ से भी हम एक चाप डाल देंगे, ठीक है, ओके, ये हमने चाप डाल दी। अब जो ये वाली चाप है, मीन्स जो हमने बी टू से डाली है, उसको हम यहाँ पर मेजर कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, ये मेजर कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमने बी थ्री से चाप डाली थी, यहाँ पे रख के हम यहाँ पे इसको कर देंगे बाईसेक्ट, ओके, बाईसेक्ट कर दिया है। अब पहले हम थोड़ा सी को यहाँ पर बढ़ा देते हैं, ठीक है, अब जो ये हमने बाइसेक्ट किया है इससे हम यहाँ पर जोड़ देंगे। ये, ये देखिए जो बाइसेक्ट किया था वहीं से हमें जोड़ देना है, ठीक है। अब जो ये पॉइंट मिला है इसका नाम है सी डैश, ओके। अब हम क्या करेंगे, ए सी के अनुरूप भी हमें यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से एक चाप डाल देते हैं, ओके। फिर जो पॉइंट सी है हमारा उससे हम एक चाप डाल लेंगे, ये देखिए, ठीक है। अब पहले इसको मेजर कर लीजिए यहाँ पर, ये इसको पहले हम यहाँ मेजर करेंगे, ये देखिए इसके बराबर ये हमने मेजर कर लिया। अब इस बिंदु पे रख के यहाँ पे हम इसको बाइसेक्ट कर देंगे। बाइसेक्ट हो गया। अब ए को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, पहले ये ए है, इसको थोड़ा सा हम ये आगे बढ़ा देते हैं, ठीक है, ताकि यहाँ पर आ जाए हमारा ए डैश, ओके। अब जो बाइसेक्ट किया था उससे होते हुए सी डैश पे हम यहाँ इसको जोड़ देंगे, ओके। इसका नाम है ए डैश। तो यहाँ पर हमारी आकृति तैयार हो चुकी है। आकृति क्वेश्चन में क्या कहा गया था, बीसी आधार आठ होना चाहिए, यहाँ पर इस पे एक वैध होना चाहिए और ये समद्विबाजु त्रिकोण हमारा बनना चाहिए। तो हमने आधार बना दिया और इसका जो हमने बाइसेक्ट करके इसको आधे दो बराबर हिस्सों में बांट दिया, ठीक है। उसके बाद ये हमें बोला गया है वैध चार, फिर हमने चार का चार सेंटीमीटर का मेजरमेंट करके यहाँ पे लंब डाल दिया, ठीक है। उसके बाद इसके अनुरूप डेढ़ गुना हो, इस तरह से हमें दूसरा त्रिभुज बनाना था। तो क्योंकि देखिए यहाँ पे मिश्रित भिन्न दिया था तो पहले इसको सिंपल भिन्न बनाया, दो एकम दो और एक तीन, तीन बटे दो, तो ज़्यादा कौन सा है तीन। तो जो बी एक्स है, बी एक्स पर जो हम डालेंगे हिस्से बनाएंगे, जो यूनिट बनाएंगे हम वो तीन बनाएंगे क्योंकि बड़ा तीन है, ठीक है। तो तीन हमने कर दिए यहाँ पर। और उसके बाद जो नीचे वाला है डेनोमिनेटर, सबसे पहले बी टू से सी को जोड़ा, उसके अनुरूप बी थ्री सी डैश और यहाँ ए सी के अनुरूप ए डैश सी हमने बनाया, ठीक है। अब हम लिखेंगे इसके रचना के मुद्दे। तो रचना के मुद्दे लिखना बहुत आसान है। जैसे जैसे आपने आकृति बनाई है वैसे वैसे आपको लिखते जाना है पॉइंट टू पॉइंट, ओके। तो सबसे पहले इसमें हम कृत्य लिखते हैं। कृत्य का मतलब है जो जो आपको क्वेश्चन में दिया है और जो आपको करना है वो हमें लिखना है। जैसे देखिए, समद्विबाजु त्रिभुज एबीसी बनाओ, आधार बीसी बराबर आठ, वैध एडी बराबर फोर, एबीसी के समरूप हो ऐसा दूसरा त्रिकोण बनाओ जिसकी बाजुएं त्रिभुज एसीबी के अनुरूप बाजुओं से डेढ़ गुनी हो, ठीक है। ये हमें कृत्य है जो इसमें हमें दिया है और हमें करना है। उसके बाद जैसे जैसे आपने बनाया है वैसे वैसे हम लिखते जाएंगे।
समद्विबाजू त्रिभुज ए बी सी बनाओ, आधार आठ और वैध चार, ठीक है, आधार आठ और वैध चार। उसके बाद बी एक्स बनाओ, कोण सी बी एक्स लघु कोण हो, ये बी एक्स है हमारा, और कोण सी बी एक्स लघु कोण हो, लघु कोण का मतलब है नब्बे डिग्री से कम, ओके। उसके बाद <clears throat> बी बी वन बराबर बी वन, बी टू बराबर बी टू बी थ्री, इसका मतलब है ये B B one B one B B one बराबर बी वन बी टू बराबर बी टू बी थ्री, और इस तरह से हमें इसके हिस्से कर देने हैं। ऐसे तीन बिंदु, तीन बिंदु बी एक्स पर अंकित करो जो बराबर हों, ठीक है, बी एक्स पर हमने अंकित कर दिए। उसके बाद बी टू सी को, बी टू सी को जोड़ो, देखो बी टू सी को जोड़ दिया, फिर बी टू सी के समांतर बी थ्री सी डैश हमने रेखा डाली, यहाँ ए सी के समांतर हमने ए डैश सी डैश रेखा डाली। तो इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन यहाँ ख़त्म होता है। मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।